Hello friends, welcome back to my channel Aadi cultural world. Kanha ji के सभी भक्तों को मेरी तरफ से राधे कृष्णा। मैं प्रार्थना करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ हों और खुश हों। देखिए, आज हम लड्डू गोपाल जी के लिए ये बहुत ही खूबसूरत सी पोशाक बनाएंगे। आप देख सकते हैं इस ड्रेस का लुक कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। इसके साथ ही साथ हमने ये जो चोली बनाई है, देखिए वो भी कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है। हमने ड्रेस थोड़ी हैवी बनाई थी तो इसीलिए हमने चोली बिल्कुल सिंपल बनाई है। इस ड्रेस का लुक बहुत अच्छा लग रहा है। हम किसी भी फेस्टिवल पर कान्हा जी को ये ड्रेस पहना सकते हैं। इस ड्रेस को बनाना बहुत आसान है। मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से ये ड्रेस बनाना बताया है। इसके साथ ही साथ मैंने सभी नंबर के कान्हा जी के लिए मेजरमेंट भी बताया है। तो प्लीज़ आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, जिससे कि आप बहुत आसानी से ये ड्रेस बनाकर कान्हा जी को पहना सकते हैं। अगर आप ड्रेस से रिलेटेड या फिर वीडियो से रिलेटेड कोई नॉलेज चाहते हैं या फिर कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Aadi cultural world two six eight. साथ ही साथ मुझे फॉलो भी करें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम ये बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस बनाना शुरू करते हैं। इसके पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करिए, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। ड्रेस बनाने के लिए बेस हमने पहले से बना रखा है। बेस बनाना मैंने पहले भी अपनी बहुत सारी वीडियोस में बताया है, तो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से देख सकते हैं। फिर भी मैं शॉर्ट में आपको बेस बनाना बता देती हूँ। तो देखिए, नीचे की तरफ से हमने इसमें बुकरम का यूज़ किया है। सबसे पहले हमने बुकरम का एक पीस कट कर लिया और फिर फैब्रिक ग्लू की हेल्प से वाइट कलर का वेलवेट का कपड़ा बुकरम के ऊपर चिपका लिया है। ये ड्रेस हम चौकोर शेप में बना रहे हैं, तो हमें इसकी चारों तरफ से जो लंबाई और चौड़ाई होगी वो बिल्कुल बराबर रखना है। यानी कि जितनी हम लंबाई रखेंगे उतनी ही हमें चौड़ाई भी रखनी है। तो इसकी जो लंबाई है वो हमने सिक्स इंच रखी है। मैं आपको मेज़र करके दिखाती हूँ। देखिए, इसकी लंबाई हमने सिक्स इंच रखी है और इसकी जो चौड़ाई है वो भी हमने सिक्स इंच ही रखी है और इन दोनों तरफ से भी इसकी लंबाई और चौड़ाई हमने छः इंच ही रखी है। यानी कि चारों तरफ से इसका मेजरमेंट हमें बिल्कुल बराबर रखना है। ये मेजरमेंट हमने पाँच नंबर के कान्हा जी के लिए रखा है। तो ज़ीरो से लेकर के दस नंबर तक के कान्हा जी के लिए मैं आपको बेस की लंबाई और चौड़ाई का मेजरमेंट बता देती हूँ। तो सबसे पहले हमने इंची टेप ले लिया है, जिससे कि आपको समझने में आसानी होगी। ज़ीरो नंबर के कान्हा जी के लिए बेस की लंबाई और चौड़ाई का जो मेजरमेंट है वो हमें साढ़े तीन इंच यानी कि थ्री पॉइंट फाइव इंच रखनी है। एक नंबर के लिए फोर, दो नंबर के लिए फोर पॉइंट फाइव, तीन नंबर के लिए फाइव, चार नंबर के लिए फाइव पॉइंट फाइव, पाँच नंबर के लिए सिक्स, छः नंबर के लिए सिक्स पॉइंट फाइव, सात नंबर के लिए सेवन, आठ नंबर के लिए सेवन पॉइंट फाइव, नौ नंबर के लिए एट और दस नंबर के कान्हा जी के लिए बेस की जो लंबाई और चौड़ाई होगी वो हमें साढ़े आठ इंच यानी कि एट पॉइंट फाइव इंच रखनी है। अब हम सेंटर में कमर की कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले हमें इसको इस तरीके से बीच में से फोल्ड कर लेना है। फिर एक बार और हम देखिए इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे। हमें बिल्कुल बराबर रखना है इसको। फोल्ड करने के बाद अब इधर से देखिए ये फोल्डेड वाली साइड है और इधर की तरफ से ये ओपन वाली साइड है। तो जो फोल्डेड वाली साइड है यहाँ पर हमें कमर की कटिंग करनी है। तो आप चाहें तो डायरेक्ट भी गोलाई देते हुए कमर की कटिंग कर सकते हैं, या फिर आप पहले देखिए ऐसे गोलाई देते हुए एक शेप ड्रॉ कर लें, जिससे कि आपको कमर की कटिंग करने में आसानी रहेगी।
देखिए हमने गोलाई देते हुए शेप ड्रॉ कर लिया। अब हम इसको इसी शेप में कट कर लेंगे। कटिंग करने के बाद जब हम इसको ओपन करेंगे तो देखिए इसका शेप कुछ इस तरीके से आ जाएगा। आप देख सकते हैं बिल्कुल गोलाई में कमर की कटिंग हुई है। अब हमने ये जो कमर की कटिंग की है यहाँ से बीचों बीच में सीधे हमें एक और कट लगा लेना है। अब हमने देखिए ये सिल्वर कलर का टिश्यू रिबन ले लिया है। अगर आपके पास सिल्वर कलर का टिश्यू रिबन नहीं हो तो आप शॉर्ट एंड रिबन भी यूज़ कर सकते हैं। हमने देखिए ये जो बीच में से कटिंग की है तो यहाँ से हम इस पर टिश्यू रिबन लगाना शुरू करेंगे। सबसे पहले हमें इसको यहाँ पे रखना है और सिर्फ देखिए एक बार ऐसे फोल्ड करते हुए इस पर सिलाई लगाकर टिश्यू रिबन लगा लेना है। इसी तरीके से हमें यहाँ से टिश्यू रिबन लगाना शुरू करना है और ऐसे यहाँ से देखिए चारों तरफ से टिश्यू रिबन लगाते हुए यहाँ तक टिश्यू रिबन लगा लेना है। अब हमें इसको यहाँ से यहाँ तक मेज़र कर लेना है। देखिए ये ढाई इंच यानी कि 2.5 इंच आ रहा है। अब हमने ये वाइट कलर के नेट के फैब्रिक में से देखिए एक पीस कट कर लिया है। इसकी जो टोटल लंबाई है वो हमने 70 इंचेस यानी कि 70 इंच रखी है और इसकी जो चौड़ाई है वो हमने डेढ़ इंच यानी कि 1.5 इंच रखनी है। अब हमें ये चीज़ ध्यान देनी है कि हम इसको जब मेज़र करेंगे तो जितनी भी इसकी चौड़ाई आएगी उसे एक इंच कम करके उतनी ही चौड़ाई हमें नेट के फैब्रिक की रखनी है। यानी कि अगर इसकी चौड़ाई तीन इंच आ रही है तो नेट का फैब्रिक हम एक इंच कम करके दो इंच का कट करेंगे। अगर आपके पास इतना लंबा कपड़ा नहीं हो तो आप देखिए इसको पीसेस में कट करके जॉइंट भी कर सकते हैं। अब हमें इसको इस तरीके से रखना है और बिल्कुल पतले पतले से एक के ऊपर एक करते हुए देखिए ऐसे हमें प्लेट्स डाल लेने हैं और प्लेट्स डालते हुए हमें यहाँ ऊपर की तरफ से सिलाई लगा लेनी है। यहाँ नीचे की तरफ से मेज़र करते हुए हमें डेढ़ इंच यानी कि 1.5 इंच पर मार्किंग कर लेनी है इस तरीके से। ऐसे ही हमें चारों तरफ से डेढ़ इंच पर मेज़र करते हुए मार्किंग करनी है। चारों तरफ से हमने देखिए डेढ़ इंच पर मेज़र करते हुए मार्किंग भी कर ली है। अब हमें ये नेट का फैब्रिक लेना है। हमने डेढ़ इंच पर मार्किंग की है क्योंकि हमने जो नेट के फैब्रिक की चौड़ाई रखी है वो भी हमने डेढ़ इंच ही रखी है। तो हमें इस जो मार्किंग की है इसके ऊपर रख कर फिर इस पर सिलाई लगाने में आसानी होगी। तो आप जितने भी नंबर के कान्हा जी के लिए ये ड्रेस बना रहे हैं तो आप जितनी चौड़ाई रखेंगे नेट के फैब्रिक की उतनी ही चौड़ाई पे मेज़र करते हुए आपको भी चारों तरफ से मार्किंग कर लेनी है, जिससे कि आपको ये प्लेट्स डालकर सिलाई लगाने में आसानी रहेगी। अब हमें देखिए नेट के फैब्रिक को लेना है और ये जो हमने मार्किंग की है इसके ऊपर ऐसे बहुत ही आसानी से रखना है। फिर ये जो किनारा आएगा यानी कि ये जो देखिए कॉर्नर वाला साइड है यहाँ पर इस पर हमें एक हल्की सी चुनट डाल देनी है। बहुत ही हल्की सी चुनट डालेंगे हम देखिए इस तरीके से। फिर से हम इसको यहाँ पे फोल्ड करेंगे और इस पर सिलाई लगा लेंगे। फिर से किनारे पर हम एक हल्की सी चुनट डालेंगे और इसको ऐसे फोल्ड करते हुए इस पर सिलाई लगा लेंगे। ऐसे ही हमें इसको चारों तरफ से लगा लेना है। अब हमने ये सिल्वर कलर की लेस ले ली है। अगर आपके पास इसमें की लेस नहीं हो तो आप कोई भी सिल्वर कलर की लेस यूज़ कर सकते हैं। हमने ये जो सिलाई लगाई है ना चारों तरफ से, तो इसको ढकने के लिए देखिए हमें इसको इस तरीके से लेस को रखना है और चारों तरफ से सिलाई के ऊपर से लगा लेना है। चारों तरफ से हमने देखिए सिल्वर कलर की लेस लगा ली। इसके साथ ही साथ हमने कमर पे भी चारों तरफ से ये लेस लगा ली है। अब इसका लुक कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब देखिए हमने सिल्वर कलर की डोरी में से दो पीसेस कट कर लिए हैं। तो हमने ये जो कटिंग की थी, एक पीस को हमें यहाँ पर रखकर सिलाई लगाकर जॉइंट कर लेना है और दूसरे पीस को हमें कटिंग के इस साइड में रखकर देखिए इधर की तरफ से और इस पर सिलाई लगाकर डोरी जॉइंट कर लेनी है। डोरी लगाने के बाद अब हमने देखिए फोम फ्लावर्स ले लिए हैं। हमने पिंक और येलो कलर में फोम फ्लावर्स लिए हैं। ये मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं। अगर आपके पास इसमें के फ्लावर्स नहीं हो तो आप खुद से फ्लावर बनाकर भी लगा सकते हैं। मैंने फ्लावर बनाना भी अपने पिछले वीडियोज़ में बताया है, तो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। अब देखिए हमें इसको, ये जो हमने लेस लगाई है ना, तो इसके बीच में चारों तरफ से हमें ऐसे फ्लावर्स लगा लेने हैं। पिंक वाला जो फ्लावर है उसको हमें बीच में लगाना है और ये जो येलो फ्लावर्स है इसको हमें चारों कोने पे एक एक फ्लावर लगा लेना है इस तरीके से। मैं ये फ्लावर्स ग्लूगन से लगाऊंगी, तो अगर आपके पास ग्लूगन नहीं हो तो आप फेविकोल से या फैब्रिक ग्लू से भी फ्लावर्स चिपका सकते हैं। चारों तरफ से हमने फ्लावर्स भी लगा लिए। अब हमने देखिए ये सिल्वर कलर के सितारे ले लिए हैं। ये फ्लावर शेप में होते हैं और बहुत ही सस्ते मिलते हैं, आपको मार्केट में बहुत ही इजीली मिल जाएंगे। ये जो हमने वाइट कलर का नेट लगाया है ना, तो इस पर थोड़ी थोड़ी दूर पर हमें इस तरीके से सितारे लगा लेने हैं। इसको हम फैब्रिक ग्लू से चिपका लेंगे। सितारा लगाने के बाद अब देखिए ड्रेस का लुक कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। अब हम कान्हा जी के लिए चोली बनाएंगे। चोली बनाने के लिए हमने देखिए फिर से बुकरम का एक पीस कट कर लिया था और उसके ऊपर व्हाइट कलर का वेलवेट का कपड़ा फैब्रिक ग्लू से चिपका लिया है। इसकी जो यहाँ से यहाँ तक की टोटल लंबाई है वो हमने सिक्स इंच यानी कि छः इंच रखी है और इसकी जो चौड़ाई है वो हमने तीन इंच यानी कि थ्री इंच रखी है। ये चोली का मेजरमेंट हमने पाँच नंबर के कान्हा जी के लिए रखा है। तो ज़ीरो से लेकर के दस नंबर तक के कान्हा जी के लिए मैं आपको चोली का मेजरमेंट बता देती हूँ। तो पहले मैं आपको चोली की लंबाई का मेजरमेंट बता देती हूँ। ज़ीरो नंबर के कान्हा जी के लिए चोली की जो टोटल लंबाई होगी वो हमें 3.5 इंच यानी कि साढ़े तीन इंच रखनी है। एक नंबर के लिए फोर, दो नंबर के लिए 4.5, तीन नंबर के लिए फाइव, चार नंबर के लिए 5.5, पाँच नंबर के लिए सिक्स, छः नंबर के लिए 6.5, सात नंबर के लिए सेवन, आठ नंबर के लिए 7.5, नौ नंबर के लिए एट और दस नंबर के कान्हा जी के लिए चोली की जो टोटल लंबाई होगी वो हमें साढ़े आठ इंच यानी कि 8.5 इंच रखनी है। अब हम जीरो से लेकर के दस नंबर तक के कान्हा जी के लिए चोली की चौड़ाई का मेजरमेंट देख लेते हैं। तो देखिए जीरो नंबर के कान्हा जी के लिए चोली की जो टोटल चौड़ाई होगी वो हमें 1.75 इंच रखनी है। मैं आपको बता दूं, देखिए ये डेढ़ इंच है और ये दो इंच है, तो इसके बीच का जो ये वाला हिस्सा है इसको हम 1.75 इंच कहते हैं। तो जीरो नंबर के कान्हा जी के लिए चोली की टोटल चौड़ाई हमें 1.75 इंच रखनी है।
एक नंबर के लिए टू, दो नंबर के लिए टू पॉइंट टू फाइव, तीन नंबर के लिए टू पॉइंट फाइव, चार नंबर के लिए टू पॉइंट सेवन फाइव, पाँच नंबर के लिए थ्री, छः नंबर के लिए थ्री पॉइंट टू फाइव, सात नंबर के लिए थ्री पॉइंट फाइव, आठ नंबर के लिए थ्री पॉइंट सेवन फाइव, नौ नंबर के लिए फोर और दस नंबर के कान्हा जी के लिए चोली की जो टोटल चौड़ाई होगी वो हमें फोर पॉइंट टू फाइव यानी कि चार दशमलव दो पाँच इंच रखनी है। अब हमें इसको बीच में से इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। हमने ये जो बुकरम वाला साइड है ना, इसको ऊपर की तरफ से रखा हुआ है। अब इसको हम एक बार और ऐसे फोल्ड कर लेंगे। अब इधर की तरफ से ये फोल्डेड वाली साइड है और इधर की तरफ से ये ओपन वाली साइड है। तो जो फोल्डेड वाली साइड है यहाँ पे हमें नेक की कटिंग करनी है। तो पहले हम नेक ड्रॉ कर लेते हैं। आप चाहें तो डायरेक्ट भी नेक की कटिंग कर सकते हैं, बहुत से लोग डायरेक्ट नहीं कर पाते, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे देखिए नेक ड्रॉ कर दिया है। अब यहाँ नीचे की तरफ से हमें मेज़र करते हुए पॉइंट सेवन फाइव, देखिए ये एक इंच है और ये पॉइंट सेवन फाइव इंच है, तो हमें पॉइंट सेवन फाइव इंच पर मार्किंग कर लेनी है और यहाँ हम किनारे पर मार्किंग करेंगे। अब इन दोनों मार्किंग को हमें तिरछी लाइन खींचते हुए मिला लेना है। अब हम इसको इसी शेप में कट कर लेंगे। कट करने के बाद देखिए इसका शेप कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब हमने जो नेक की कटिंग की है यहाँ से नीचे तक बीचों बीच में हमें एक कट लगा लेना है सीधे। हमने फिर से देखिए सिल्वर कलर का टिश्यू रिबन ले लिया है। हमें यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक टिश्यू रिबन लगा लेना है। दोनों तरफ से हमने देखिए टिश्यू रिबन लगा लिया। इसके साथ ही साथ हमने यहाँ से ऐसे सिलाई लगाते हुए गले के चारों तरफ से सिलाई लगाकर यहाँ तक सिलाई भी लगा ली है, जिससे कि ये अच्छे से यहीं पर जॉइंट हो जाएगा। अब हमने देखिए फिर से ये सिल्वर कलर का सितारा ले लिया है जो कि हमने ड्रेस पे भी लगाया था। इसको हमें गले के चारों तरफ से लगा लेना है। अब हमने देखिए सिल्वर कलर की डोरी में से एक पीस कट कर लिया है। इसको हमें यहाँ नीचे की तरफ से बिल्कुल बराबर करते हुए रखना है और सिर्फ एक बार देखिए इसको ऐसे फोल्ड करते हुए इस पर सिलाई लगाकर डोरी को यहीं पर जॉइंट कर लेना है। अब हमने येलो कलर का एक फोम फ्लावर ले लिया है और कुछ सितारे ले लिए हैं। फोम फ्लावर जो है इसको हमें यहाँ पर लगा लेना है और ये जो सितारे हैं इसको हमें यहाँ पर थोड़ी थोड़ी दूर पर लगा लेना है। अब देखिए चोली बनकर बिल्कुल तैयार है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे लड्डू गोपाल जी के लिए बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस बनकर बिल्कुल तैयार है और इसको बनाना भी बहुत आसान है। तो अगर आपको मेरी बनाई हुई ये ड्रेस अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें जिससे मेरे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you.